नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। आईपीएल 2022 को लेकर अब सुगबुगाहट चलने लगी है। कौन सी टीम क्या होगी, किस टीम में कौन से प्लेयर जाएंगे, कौन सी दो नई टीमों के draft player क्या होंगे, ये तमाम तरह की बातें चलने लगी हैं। लेकिन एक नज़र आईपीएल 2022 पर यह भी होगी कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बड़े खिलाड़ी क्या आईपीएल 2022 में आएंगे। इसके लिए BCCI ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। वो कदम क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। दरअसल आप सबको पता है कि इस बार joe root का नाम चल रहा है, pat cummins का नाम चल रहा है, ben stokes का नाम चल रहा है, उसके बाद में मिचेल stark का नाम चल रहा है कि ये खिलाड़ी इस बार आईपीएल 2022 में आएंगे और खेल सकते हैं, आ, ये ऑक्शन में अपना नाम दे सकते हैं, इनके ऊपर बोली लग सकती है। ये तमाम तरह की बातें इन सभी खिलाड़ियों को लेकर चल रही है। लेकिन अब इन सब खिलाड़ियों ने अभी तक कंफर्मेशन नहीं दिया है, ये इनके बयान सामने अभी तक ये नहीं आए हैं कि ये पक्का खेलेंगे ही खेलेंगे। इसीलिए BCCI ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है ताकि इन खिलाड़ियों को सोचने का, समझने का वक्त मिल जाए। कदम ये उठाया है कि पहले जो तारीख थी, डेडलाइन थी खिलाड़ियों का नाम देने की, वो 17 जनवरी थी, लेकिन अब BCCI ने इस सब बात को समझते हुए 17 जनवरी की डेडलाइन को आगे बढ़ा दिया है। 3 दिन आगे बढ़ाते हुए BCCI ने 20 जनवरी कर दिया है। मतलब अब 3 दिन और एक्स्ट्रा सोचने के लिए मिलेंगे इन सभी खिलाड़ियों को। ये सोच सकते हैं, समझ सकते हैं और फिर अपना नाम Auction के लिए दे सकते हैं। ये BCCI ने आ, इसके इस इसके पीछे डेडलाइन को आगे बढ़ाने के पीछे BCCI का मकसद केवल यही है कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के खिलाड़ी जो आईपीएल में खेलना चाहते हैं, सबसे बड़ी बात यह कि जो बड़े खिलाड़ी हैं जैसे joe root है, उसके बाद में pat cummins है, मिचेल stark है, इस तरह के जो खिलाड़ी जो लगातार आईपीएल में आ, आ, आकर खेलना चाहते हैं, उन खिलाड़ियों के लिए BCCI ने इस डेडलाइन को आगे बढ़ा दिया है। BCCI चाहती है, इसके पीछे का मोटिव यही है कि BCCI चाहती है कि ये बड़े खिलाड़ी आईपीएल में आएं ताकि आईपीएल का रोमांच बढ़े। आ, इन खिलाड़ियों को खेलते देखना आ, चाहती है BCCI, और जब ये खिलाड़ी आएंगे तो जाहिर तौर पर बड़े खिलाड़ी जब आईपीएल में होते हैं तो आईपीएल का मज़ा अलग ही होता है, आईपीएल का मज़ा दुगना हो जाता है, ये सभी को पता है। और जो दो नई टीमें अब जुड़ गई हैं आईपीएल की में, अब 8 की बजाय 10 टीमें हो गई हैं, तो जाहिर तौर पर बड़े खिलाड़ियों की ज़रूरत है, गेंदबाजों की ज़रूरत है, और pat cummins और मिचेल stark किस तरह के गेंदबाज हैं ये सभी को पता है। इसलिए BCCI चाहती है कि ये खिलाड़ी इंग्लैंड के और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी आईपीएल में आए। इसी के मद्देनज़र BCCI ने ये डेडलाइन को आगे बढ़ाई है। तो आपका क्या मानना है इस खबर पर? BCCI का ये फैसला ठीक है? क्या आप pat cummins और मिचेल stark, joe root को आईपीएल में खेलते देखना चाहते हैं? आपका जो भी मानना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।